Welcome to all, myself doctor Haren. आज का हमारा लेक्चर है Arthropoda living organisms part second. और इस जो थ-, अ, हमारा लेक्चर है इसमें हम आर्थ्रोपोडा के अंदर आने वाले कुछ li-, important living organism को हम डिस्कस करेंगे और उनकी क्लासिफिकेशन को स्टडी करेंगे। और ये जो क्लासिफिकेशन हम जो यहाँ बताएंगे ये, अ, Invertebrates Zoology है जो बुक है, और ये Seventh edition है, और ये, अ, इसके ऑथर है Ruppert Fox और Barnes है। तो यानी ये जो classification है ये R D Barnes VII edition हम यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे हम कौन-कौन से living organism को डिस्कस करने वाले हैं। Eupagurus जिसको हम Hermit crab बोल देते हैं, Scolopendra जिसको हम Centipedes बोल देते हैं कॉमनली, Julus जिसको हम Millipede बोलते हैं, Bombyx जिसको हम कॉमनली Silk worm बोलते हैं, Musca जिसको हम House fly बोलते हैं, इसको डिस्कस करेंगे। और लास्ट में Periplaneta यानी कॉमनली हम जिसको Cockroach बोलते हैं उसको हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर। यूपे-, Eupagurus कॉमनली हम इसको Hermit crab बोल देते हैं। अगर हम इसके classification को देखें तो फाइलम हमारा Arthropoda है, और इसके Arthropoda यानी जॉइंटेड क्या होते हैं, उनके अपेंडेजेस होते हैं। सब फाइलम की अगर बात करें क्रस्टेशिया है जिनका एक्सोस्केलेटन क्या होता है, बहुत ही थिक होता है। और क्लास मेलेकोकॉस्ट्रेका है जिस, अ, जिसके हर एक सेगमेंट में क्या होते हैं, अपेंडेजेस प्रेजेंट होते हैं। इसके बाद क्या है कि अगर हम जीनस की बात करें तो जीनस Eupagurus है, और हमने पहले ही डिस्कस किया कि Eupagurus को हम क्या कहते हैं, Hermit crab बोल देते हैं। अगर हम हैबिट और हैबिटेट की अगर बात करें, जो Eupagurus है ये जनरली कहाँ है कि गैस्ट्रोपोड्स के क्या है, सेल्स के अंदर रहता है। यानी जब गैस्ट्रोपोड्स की डेथ हो जाती है उनका जो होलो शेल होता है उसके अंदर ये रहता है। आप ये देखिएगा कि ये गैस्ट्रोपोड्स का क्या है, ये सेल है, ये गैस्ट्रोपोड्स का शेल है। तो ये गैस्ट्रोपोड्स, तो हम यहाँ लिख रहे हैं कि ये गैस्ट्रोपोड्स सेल, गैस्ट्रोपोड्स शेल।
और इस गैस्ट्रोपोड्स सेल के ऊपर क्या है, कई बार हम देखते हैं कि सी एनिमोन एक दूसरा जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है वो भी क्या होता है, अटैच हो जाता है। तो यानी इसमें क्या हो गया कि हमारा Hermit crab गैस्ट्रोपोड्स सेल के अंदर रहता है और गैस्ट्रोपोड सेल के ऊपर क्या होता है, हमारा सी एनिमोन भी अटैच होता है। तो अगर हम सी एनिमोन को देखें तो आप ये देख सकते हैं कि ये सी एनिमोन है, तो ये अटैच है ये सी एनिमोन, तो इसे हम सी एनिमोन, तो ये अटैच है। इसीलिए क्या कह देते हैं कि ये दोनों आपस में क्या है कि साथ में रहते हैं, इसलिए हम कमेंसलिज्म लाइफ फॉलो करता है Hermit crab, इसे ये कहते हैं। क्यों? क्योंकि Hermit crab क्या होता है कि वो अपने अपेंडेजेस को यूज करके जो सी एनिमोन है हमारा उसको क्या करता है, डिफरेंट प्लेसेस पर ले जाता है, जिससे उसको आ, क्या कहते हैं, सी एनिमोन को फूड मिलता है। और इसके एवज में क्या होता है कि जो सी एनिमोन होता है Hermit crab को क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है उसके प्रीडेटर से। इसके अलावा अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो कॉस्मोपॉलिटन डिस्ट्रीब्यूशन है। कहने का मतलब है ये ऑल ओवर the world पाया जाता है। हर्मिट जो क्रैब है उसमें क्या होते हैं, पिक्यूलर क्रस्टेशियन कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। बट Hermit crab क्या करता है, अपने आप को इतना मॉडिफाई कर लेता है। क्यों? क्योंकि वो मोलस्क जो सेल होता है उसके अंदर उसको क्या होना है, रहना है, इसीलिए उसके अंदर क्या होता है, एक्सट्रीम मॉडिफिकेशन होता है। अगर इन मॉडिफिकेशंस की अगर हम बात करने जाएं तो देखते हैं सबसे पहले क्या मॉडिफिकेशन है। एक जो बॉडी है वो एसिमेट्रिकल हो जाता है, क्योंकि अगर उसकी बॉडी क्या है, अगर मोलस्क के मोलस्क सेल के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, तो इसीलिए वो बॉडी क्या हो जाती है, एसिमेट्रिकल हो जाता है। और Hermit crab की जो बॉडी होती है वो डिविजिबल होती है, हेड हेड, थोरेक्स, एब्डोमेन। और जो कैरापेज होता है इसी वजह से क्या हो जाता है, वो रिड्यूस हो जाता है। इसके अलावा जो हमारा हेड होता है वहाँ पे क्या होता है, एंटीनुलस क्या होता है, प्रेजेंट होते हैं और एंटीना प्रेजेंट होते हैं और स्टार्क क्या होते हैं, कंपाउंड आईज प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा जो हमारा थोरेसिक रीजन है, तो थोरेसिक रीजन से क्या करते हैं कि जो अपेंडेजेस होते हैं वो प्रोट्रूड करते हैं, यानी बाहर की तरफ आते हैं थोरेसिक रीजन से। तो अभी हम ये अगर पिक्चर में देखें तो आप ये देख सकते हैं, ये अपेंडेजेस है अपेंडेजेस है, तो ये क्या कर रहे हैं, थोरेसिक्स रीजन से क्या कर रहे हैं, ये बाहर की तरफ आ रहे हैं, ओपनिंग की तरफ। तो इसी में क्या होता है कि जो, अ, क्या होता है, हमारा फर्स्ट जो थोरेसिक्स जो लेग्स होता है वो किलिएट होता है। तो किलिएट, अ, होने का मतलब होता है और रिड्यूस होता है। किलिएट कहने का मतलब होता है, अगर आप यहाँ देखें कि ये तो अगर मैं एक पिक्चर बनाऊं तो ये मान लीजिएगा अपेंडेजेस हैं, तो अपेंडेजेस में क्या होता है, इस तरीके से क्या होता है, ये बाइफर्केशन होता है, जैसे आप स्कॉर्पियो में देखते हैं, तो इसी को हम कीला बोल देते हैं, कीला बोल देते हैं, जो कि क्या है, कैप्चर और क्या है, टीयरिंग में हेल्प करता है। इसके अलावा कि, अ, जो इनका जो, अ, जो कीला, अ, किलिएट जो लेग होता है, तो यानी जो हम फर्स्ट थोरेसिक्स लेग की बात कर रहे हैं, तो उसका जो राइट किलिएट होता है वो बहुत ज़्यादा क्या होता है, लार्ज होता है एज कंपेयर टू हमारे लेफ्ट, अ, वाले कीला के। और जो राइट वाला जो लेग्स होता है वो लिड की तरह या ओपरकुलम की तरह काम करता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि आप यहाँ देख रहे हैं कि ये क्या है, राइट कीला है, तो ये, ये है राइट, राइट कीला। जैसे ही क्या होता है कि डेंजर कंडीशंस में आता है तो ये क्या करता है, अपने राइट वाले जो कीला होते हैं यानी अपेंडेजेस से, तो, अ, जो मोलस्क का जो सेल होते हैं, जो उसकी ओपनिंग होती है, उसको क्या कर देता है, बंद कर देता है, जैसे ओपरकुलम, अ, की तरह वर्क करने लगता है। इसके अलावा हमने और एक मॉडिफिकेशन देखा है, अ, इस लिविंग ऑर्गेनिज्म में, जो एब्डोमिनल जो अपेंडेजेस होते हैं, जो राइट साइड के जितने भी अपेंडेजेस होते हैं वो क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं, और जो लेफ्ट साइड के अपेंडेजेस होते हैं वो क्या होते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं। इसके अलावा जो sixth, अ, सिक्स्थ, अ, लेफ्ट, अ, एब्डोमिनल अपेंडेजेस है वो क्या होते हैं, यूरोपोड होते हैं। यूरोपोड का मतलब वो एडेप्ट होते हैं होल्डिंग क्या है, अ, हमारे जो, अ, क्या यू, अ, Eupagurus को होल्ड करने के लिए होलो ऑब्जेक्ट के अंदर। कहने का मतलब है जो हमारा जो सिक्स्थ अपेंडेजेस है जो लेफ्ट साइड का, वो एब्डोमिनल अपेंडेजेस, उसको यूरोपोड कहते हैं, और ये एडेप्ट होता है होल्ड करने के लिए होलो ऑब्जेक्ट के अंदर अपनी बॉडी को।
अब हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है Arthropoda के अंदर, इसको Scolopendra बोलते हैं और कॉमनली इसको Centipede बोलते हैं। अगर हम क्लासिफिकेशन को देखें, फाइलम क्या है हमारा, Arthropoda है। Arthropoda यानी जॉइंटेड अपेंडेजेस के होते हैं। फाइलम सबफाइलम हमारा क्रस्टेशिया है जिसका एक्सोस्केलेटन क्या होता है, थिक होता है। सुपर क्लास है मायरियोपोडा, और मायरियोपोडा में जो आ, क्या अपेंडेजेस होते हैं वो अनब्रांच्ड होता है। क्लास सिलियोपोडा, और सिलियोपोडा यानी जो बॉडी होती है ड्रोसोवेंट्रली क्या होती है, फ्लैटेंड होती है। और जीनस की अगर बात करें यानी Scolopendra, और कॉमनली हम क्या कहते हैं, Centipede. अगर हम हैबिट और हैबिटेट की अगर हम बात करें तो Scolopendra क्या है, ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाता है। अब ट्रॉपिकल रीजन से मतलब क्या है कि जो एरिया क्या होते हैं, ह्यूमिड एरिया होते हैं, जहाँ पे बरसात ज़्यादा होती है, उन रीजन में पाया जाता है। और ये कहाँ पाया जाता है कि ये क्या है, बार्क के नीचे पाया जाएगा, अंडर the stone पाया जाएगा, या तो जो डिकेइंग जो वुड्स होते हैं उनके अंदर पाया जाता है। और बाय नेचर ये क्या होता है, कार्निवोरस होता है। और होता क्या है कि ये क्या होता है कि जो ड्यूरिंग the जो नाइट होता है तो ये क्या करता है, जहाँ इसका हैबिटेट होता है उससे बाहर आ जाता है। क्यों? For the searching of insect और अर्थ वॉर्म के लिए, वॉर्म के लिए ये जिन पे ये फीड करता है। और अगर इसके डिस्ट्रीब्यूशन देखें, इंडिया में पाया जाता है, अमेरिका में पाया जाता है। Scolopendra को हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, इसको कॉमनली Centipede बोलते हैं। बॉडी क्या होती है, एलोंगेटेड होती है, ड्रोसोवेंट्रली क्या होती है, फ्लैट होती है। और बॉडी क्या होती है कि दो रीजन में डिवाइडेड होता है। फर्स्ट जो रीजन है उसको हम हेड बोल देते हैं। अगर हम पिक्चर में देखने की देखें तो ये आपको ये वाला जो रीजन है ये हेड है, और जो ये रिमेनिंग जो बॉडी है ये आपको दिखाई दे रहा है, ये जो रिमेनिंग बॉडी है इसको हम बोल देते हैं ट्रंक रीजन। ट्रंक रीजन या ट्रंक को हम क्या कह देते हैं, बॉडी भी बोल देते हैं। और हेड में क्या होता है, एंटीना प्रेजेंट होता है। आप देखेंगे हेड में क्या है आपका, ये एंटीना प्रेजेंट है।
एंटीना प्रेजेंट है। और एंटीना के अलावा क्या होते हैं, ओसिलाई भी प्रेजेंट होते हैं, यानी आई की बात कर रहे हैं तो आई तक, तक यहाँ प्रेजेंट होता है आई। इसके अलावा जो बॉडी का जो सेगमेंट होता है, तो बॉडी का जो सेगमेंट होते हैं वो 21 पेयर्स, अ, क्या होते हैं सेगमेंट्स में 21 पेयर्स लेग्स होते हैं। तो यानी जो बॉडी सेगमेंट है वो भी twenty one पे-, अ, 21 सेगमेंट होते हैं। उसमें से जो फर्स्ट पेयर ऑफ जो लेग्स होता है वो कर्व होता है और क्या होता है ये forwarded, uh, uh, direct, uh, forwarded, uh, directed to the form of poisonous claws में कन्वर्ट हो जाते हैं। कहने का मतलब है कि इनके पास क्या होते हैं कि, अ, अगर हम देखें तो ये जो थोड़े से रीजन के इधर की तरफ, तो ये क्या होते हैं, ये पॉइजनस ग्लैंड में या पॉइजनस क्लॉज में कन्वर्ट हो जाते हैं, ये क्लॉज में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, मैक्सिलिपीड बोलते हैं। और जो Scolopendra है ये हार्मफुल होता है मैनकाइंड के लिए, क्योंकि इसके पास पॉइजनस क्या है, क्लॉज प्रेजेंट होते हैं। और ये जो, अ, फर्स्ट पेयर जो पॉइजनस ग्लैंड को अगर छोड़ें, अ, उसके बाद जो वॉकिंग लेग्स प्रेजेंट होता है, तो ये जितने भी वॉकिंग लेग्स होते हैं उनमें 7 जॉइंट्स प्रेजेंट होते हैं। जॉइंट्स का मतलब है कि देखिएगा कि अगर ये अपेंडेजेस हैं तो मान लीजिए 1 2 3 4 5 6 और ये 7 क्या होते हैं, जॉइंट्स होते हैं एक अपेंडेजेस में। और हर जितने भी अपेंडेजेस हैं या जो लेग्स होते हैं वो क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं। जो लास्ट सेगमेंट होता है, लास्ट सेगमेंट में क्या होता है, एनस प्रेजेंट होता है। तो लास्ट सेगमेंट यानी हमारा ये है, ये लास्ट सेगमेंट है, तो यहाँ पे एनस क्या होगा, प्रेजेंट होगा। तो एनस प्रेजेंट है हमारा यहाँ पे। इसके अलावा एक pair of anal style present होता है, तो ये एनल स्टाइल इसे कहते हैं, स्टाइल प्रेजेंट होता है। अब हमारा जो नेक्स्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म है इसको हम Julus बोलते हैं और कॉमनली इसको मिलीपीड्स बोल देते हैं। मिलीपीड्स बोलने का रीजन है क्योंकि इसमें क्या होते हैं, थाउजेंड्स ऑफ अपेंडेजेस प्रेजेंट होते हैं। अगर हम क्लासिफिकेशन को देखें तो फाइलम हमारा Arthropoda है, यानी जॉइंटेड अपेंडेजेस जिसमें होते हैं। सब फाइलम क्रस्टेशिया है जिसका एक्सोस्केलेटन क्या होता है, थिक होता है हमारा। इसके अलावा अगर हम सुपर फाइलम की बात करें, सुपर फाइलम सेम हमारा मायरियोपोडा है और मायरियोपोडा में जो अनब्रांच्ड अपेंडेजेस होते हैं, यानी अपेंडेजेस ब्रांचेस हैं उसके। क्लास ये डिप्लोपोडा है। डिप्लोपोडा यानी कॉन्वेक्स डोर्सली और वेंट्रली फ्लैटेंड होता है बॉडी। जीनस Julus है, हम नॉन कॉमनली इसको Millipede बोल देते हैं, जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर हम हैबिट और हैबिटेट की बात करें तो ये क्या है कि ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाता है। तो ट्रॉपिकल रीजन में आ, मिलने का रीजन ये है कि आ, ये जो living ऑर्गेनिज्म है तो ये क्या होता है कि डिहाइड्रेशन का बड़ा चांसेस होता है इन living ऑर्गेनिज्म को, इसीलिए ट्रॉपिकल रीजन में पाए जाते हैं, यानी ह्यूमिड रीजन में पाए जाते हैं। अगर हम फ्रेश living ऑर्गेनिज्म यानी अलाइव living ऑर्गेनिज्म को देखें तो देखने में वो क्या होता है, या तो रेडिश होगा तो येलो ब्राउन कलर का होगा। और ये जनरली जो भी living ऑर्गेनिजम्स है जो पाए जाते हैं अंडर द स्टोन्स या बार्क या तो डेड ट्रीज के नीचे ये पाए जाते हैं। बाय नेचर क्या होता है, ये हर्बीवोरस होता है और ये ज़्यादातर क्या करते हैं, सॉइल के अंदर क्या होता है, ब्यूरोज अंडर द सॉइल, और ये क्या करते हैं, फीड करते हैं प्लांट्स के रूट्स पे, और जिसकी वजह से जो प्लांट्स के रूट्स होते हैं उसमें क्या होता है, डैमेज होना स्टार्ट हो जाता है। इसीलिए हम कहते हैं कि ये हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ही हार्मफुल है। इसके अलावा अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन की अगर बात करें तो डिस्ट्रीब्यूशन ये कॉस्मोपॉलिटन है, यानी ये डिस्ट्रीब्यूट क्या है हमारा वर्ल्ड वाइड है। अब हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, इसको क्या तो Millipede बोल देते हैं या तो वायर वॉर्म बोल देते हैं। वायर वॉर्म कहने का मतलब ये है कि अगर मान लीजिए कि इस वॉर्म को अगर आप टच कर देते हैं तो ये राउंड शेप में इस तरीके से राउंड हो जाता है, तो इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, वायर वॉर्म बोल देते हैं। इसके अलावा जो बॉडी जो डिवाइडेड होती है तो डिवाइडेड होती है, ये क्या होता है, हेड में डिवाइडेड होता है, थोरेक्स में और एब्डोमेन में डिवाइडेड होता है, यानी थ्री रीजन में डिवाइडेड होता है। हेड में क्या होता है कि हेड में हमने देखा है कि जो एंटीना है, एंटीना में सेवन जॉइंट्स होते हैं। तो अगर हम देखें तो ये आप देख रहे हैं तो ये हमारा एंटीना है, एंटीना है तो इस एंटीना में क्या होता है, सेवन जॉइंट्स होते हैं। अगर हम देखें तो ये one two three four five six और ये सेवन क्या होते हैं, जॉइंट्स होते हैं एंटीना में। और इसमें क्या होता है, ग्रुप ऑफ ओसिलाई होता है। यहाँ ओसिलाई एक ना होने की वजह के कई सारे क्या होता है, ओसिलाई के जो ग्रुप्स होते हैं, तो इस तरीके से यहाँ बड़ा ओसिलाई के ग्रुप्स इस तरीके से प्रेजेंट होते हैं ऐसे। तो ये है हमारा ओसिलाई वाला ग्रुप।
यानी आई की बात कर रहे हैं। थोरेसिक्स जो रीजन होता है हमारा, उस रीजन में क्या होता है कि थोरेसिक रीजन में फोर सेगमेंट्स होते हैं हमारे, और जब फर्स्ट सेगमेंट को छोड़कर, यानी फर्स्ट सेगमेंट को छोड़कर बाकी जो बचे तीन सेगमेंट होते हैं उसमें क्या होते हैं कि हर किसी में one pair of walking legs present होते हैं थोरेसिक रीजन में। जो एब्डोमिनल जो सेगमेंट्स होते हैं हमारे, उसमें two pairs of walking legs present होता है हर एक, अ, सेगमेंट में, और टू पेयर ऑफ क्या होते हैं, स्पाइरिकल्स प्रेजेंट होते हैं, यानी ट्रैकिया की ओपनिंग को क्या कहते हैं हम, स्पाइरिकल्स कहते हैं। इसके अलावा इन लिविंग ऑर्गेनिज्म में ऑर्डिफेरस ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं। ऑर्डिफेरस ग्लैंड क्या है, नॉक्सियस सब्सटेंस को रिलीज करता है, यानी जिसके, जिसकी वजह से क्या होता है कि एक तरीके का बैड स्मेल प्रोड्यूस होता है। नेक्स्ट जो हमारा लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है, इसको हम Bombyx बोलते हैं और कॉमनली इसको Silk worm बोल देते हैं। अगर हम इसके क्लासिफिकेशन को देखें, फाइलम हमारा क्या है, Arthropoda है, यानी जॉइंटेड अपेंडेजेस जिनके होते हैं। सब फाइलम की बात करें, क्रस्टेशिया है सब फाइलम, और यानी जो क्रस्टेशियंस होते हैं उनका जो एक्सोस्केलेटन होता है वो क्या होता है, थिक होता है। अगर सुपर क्लास की बात करें, सुपर क्लास हेक्सोपोडा होता है। हेक्सोपोडा मतलब जिसमें सिक्स लेग्स प्रेजेंट होते हैं, यानी थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स। से इंसेक्टा क्या है, बिल्कुल ये इंसेक्ट का क्लास है जिसमें थ्री पेयर्स ऑफ क्या है, लेग्स प्रेजेंट होते हैं। सुपर क्लास पिट्रेगोटा है, यानी, अ, वो, अ, इंसेक्ट जिसमें विंग्स होते हैं। और ऑर्डर लेपिडोपेट्रा है, यानी जिसके विंग्स में क्या होते हैं, स्केल, अ, स्केल प्रेजेंट होते हैं। तो हम जीनस क्या कह रहे हैं, इसको Bombyx कह रहे हैं और इसको कॉमनली Silk worm बोल देते हैं। ये जो, अ, लिविंग ऑर्गेनिजम्स में क्या होता है, बहुत सारे स्टेजेस होते हैं। तो सबसे पहले स्टेज क्या है, इसमें एग है। दूसरा स्टेज क्या है, लार्वा है। थर्ड, अ, क्या है, प्यूपा है। फिर उसके बाद एडल्ट क्या होता है, मेल और फीमेल होता है। तो अगर हम इसको पिक्चर से समझने की कोशिश करें, यहाँ क्या है कि अगर हम बात करें तो पहले स्टेज जो आता है, मान लीजिए ये एग है और ये एग क्या होता है, लीव्स में होता है, ये एग है। एग के बाद फिर दूसरा जो स्टेज आता है, तो दूसरा स्टेज क्या होता है, वो लार्वा होता है। तो दूसरा स्टेज ये है लार्वा।
लार्वा। इसके बाद थर्ड जो स्टेज होता है, तो थर्ड स्टेज को क्या कहते हैं हम, प्यूपा बोलते हैं। तो ये प्यूपा भी क्या है, इस लार्वल का ही मेटामॉर्फोसिस होके डिफरेंट फॉर्म होते हैं जिसको हम प्यूपा बोल देते हैं। ये इसी की तरह दिखाई देता है। और ये जो प्यूपा होता है एक कुकून के अंदर, कुकून के अंदर क्या होता है, ये रहता है। फिर उसके बाद इसका फर्दर डेवलपमेंट इसके अंदर होता है। फिर उसके बाद ये क्या होता है, एडल्ट में कन्वर्ट होता है। तो ये जो ऊपर पिक्चर दिखाई दे रहा है ये भी क्या है, कुकून है। इसके बाद जो फीमेल की अगर बात करें तो फीमेल जब एग जो ले करती है 300 से 500 नंबर ऑफ एग्स को ले करती है। और ये एग कहाँ ले होता है, मलबरी जो ट्री होते हैं उनके लीव्स में ये ले करता है, क्योंकि ये मलबरी के जो ट्रीज के जो लीव्स होते हैं उन पे ये फीड करता है। और जैसे ही एग ले करता है ये, तो क्या होता है, फीमेल्स की क्या होती है, डेथ हो जाती है, यानी फीमेल डेथ हो जाती है। इसके बाद एग से क्या होते हैं, हैच आउट होके क्या होते हैं, लार्वा क्या है, निकलता है। तो वो उस लार्वा क्या होता है, ये कैटापिलर लाइक होता है, जैसे हमने ये देखा है। तो ये क्या है, एक कैटापिलर लार्वा है, कैटापिलर लाइक। और बॉडी जो इस लार्वा की जो बॉडी डिविजिबल होती है, हेड, थोरेक्स, यानी थोरेक्स में क्या होते हैं, तीन पेयर के लेग्स होते हैं, और फिर उसके बाद थर्ड जो डिवीजन होता है वो एब्डोमेन होता है। अभी हमने कहा कि जो लार्वा होता है ये फीड करता है मलबरी के लीव्स पे, और फुल्ली जो मैच्योर हो जाता है ये, जब मैच्योर हो जाने के बाद क्या होता है, ये लार्वा क्या करता है, स्टॉप फीडिंग, यानी खाना पीना बंद कर देता है। और उसके बाद क्या करता है, सिक्रीट करता है ये क्या लिक्विड सिल्क को सिक्रीट करता है और अपने सलाइवरी ग्लैंड से। इसके अलावा कि इनके पास एक और ग्लैंड प्रेजेंट होता है जिससे क्या होता है, सिक्रीट होता है, सेरिसिन सिक्रीट होता है। और ये सेरिसिन क्या करता है, जो हमारा सिल्क फिलामेंट है उसको स्टिक कर देता है, यानी आपस में जोड़ देता है, जिसकी वजह से क्या होता है, फॉर्मिंग द सिल्क थ्रेड. और फिर यही सिल्क थ्रेड को यूज करके बाद में ये कुकून के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। और फिर जो ये आ, ये कुकून बन जाता है, यानी जो हमारा यानी कुकून के अंदर क्या रहता है, प्यूपा रहता है। तो उसका जो फर्दर चेंजेस होते हैं उसके अंदर ही होता है, फिर बाद में ये एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है।
अगर जो फीमेल बॉडी के डिवीज़न की बात करें, फीमेल चाहे मेल की बात करें, तो उनका डिवीज़न क्या होता है, हेड प्रेजेंट होता है, तो हेड में एंटीना और pair of compound eyes present होते हैं। दूसरा रीजन थोरेसिक रीजन होता है जिसमें थ्री पेयर ऑफ लेग्स होते हैं और पेयर ऑफ फोर लेग्स और pair of mid legs, pair of hind legs present होते हैं। इसके अलावा थर्ड जो डिवीज़न होता है वो एब्डोमेन है। इसके बाद हम अब डिस्कस करते हैं जो हमारा नेक्स्ट living organism है जिसको हम Musca बोलते हैं और कॉमनली इसको House fly बोल देते हैं। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं। अगर हम क्लासिफिकेशन की बात करें, फाइलम हमारा Arthropoda है और Arthropoda यानी जॉइंटेड अपेंडेजेस। सब फाइलम क्रस्टेशिया है जिसका एक्सोस्केलेटन क्या होता है, थिक होता है। सुपर क्लास हेक्सापोडा है जिसके सिक्स लेग्स होते हैं। क्लास हमारा क्या है, इंसेक्टा है। तो इंसेक्टा जो क्लास है तो इसके अंदर थ्री पेयर ऑफ लेग्स पाए जाते हैं। सुपर क्लास पिट्रोगोइटा है, यानी ऐसे living organisms यानी इंसेक्ट जिसके पास क्या होता है, विंग्ड प्रेजेंट होता है। ऑर्डर डेप्थेरिया है, तो डेप्थेरिया जिसके पास टू पेयर ऑफ विंग्स होते हैं, बट टू पेयर्स में सिंगल पेयर को ही as a wings for use करता है फ्लाई के लिए, और जो दूसरा विंग्स होता है वो क्या होता है, मैकेनो सेंसरी ऑर्गन में क्या होता है, एडेप्ट हो जाता है, यानी इवॉल्व होता है। जीनस की अगर हम बात करें, Musca House fly यानी कॉमनली House fly बोलते हैं। अगर इस इंसेक्ट के यानी हम डेप्थेरा के ऑर्डर में देखें तो हमने अभी डिस्कस किया था कि इनके पास टू पेयर ऑफ विंग्स होते हैं, बट जो सिंगल पेयर विंग्स को ही क्या करता है, एज अ फ्लाई में यूज करता है। और जो हिंड विंग्स होते हैं वो हिंड विंग्स यानी सेकेंड विंग्स की बात कर रहे हैं, ये इवॉल्व होता है किसमें, मैकेनो सेंसरी ऑर्गन में। डेप्थेरिया के अंदर क्या है, तकरीबन इतने स्पीसीज प्रेजेंट होते हैं। तो इसके अलावा ये कॉस्मोपॉलिटन है, ये वर्ल्ड वाइड पाया जाता है। एडल्ट जो कलर होता है वो ग्रे से ब्लैक होता है, या तो with a four dark longitudinal lines on the thorax. तो थोरेक्स में फोर डार्क लॉन्गिट्यूडनल लाइन होती है इस तरीके से, वन टू थ्री थ्री और फोर। इसके अलावा कि जो जो इनकी बॉडी होती है तो बॉडी में हमने देखा है कि ये स्लाइटली क्या होते हैं, हेयरी होते हैं, तो हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं बॉडीज में। सिंगल पेयर के क्या है, मेम्ब्रेनस क्या होते हैं, विंग्स प्रेजेंट होते हैं, अभी हम डिस्कस कर चुके हैं, जो कि फ्लाई में यूज करता है। और दूसरा विंग्स क्या होता है, मैकेनो सेंसरी ऑर्गन में कन्वर्ट हो जाता है।
माउथ जो इनका पार्ट्स है वो स्पेशली एडेप्ट होते हैं लिक्विड डाइट के लिए। हाउस फ्लाइज के, के पास क्या होता है, कैमियो रिसेप्टर भी प्रेजेंट होता है, जो कि क्या करते हैं तो, किसी भी क्या कहते हैं फूड को टेस्ट कर सकता है। इसको हम टार्सी बोल देते हैं, जो कि ये लेग्स में प्रेजेंट होता है। जैसे ये फूड हो गया, फूड क्या है हमारा शुगर है, तो शुगर पे अगर ये वॉक करेगा तो उससे क्या पता चलेगा कि उसका टेस्ट उसको पता चल जाएगा। कई बार हमने देखा है कि जो हाउस फ्लाइज होते हैं ये अपने जो क्या कहते हैं कि लेग्स को क्या करते हैं, क्लीन करते हुए हमने देखा हुआ है या रब करते हुए हमने देखा है आपस में। एक्चुअली में वो इसलिए रब करते हैं कि क्योंकि वो क्या है, उसमें लेग्स में कैमियो रिसेप्टर प्रेजेंट होता है और जो भी क्या होते हैं फूड होते हैं उसको क्या करते हैं वो सेंस कर रहे होते हैं। इसके अलावा कि हमने देखा है कि जो लेग्स होते हैं उसके पास पेयर ऑफ क्लॉज प्रेजेंट होते हैं लेग्स में, और इसमें ना दो एडेसिव क्या होते हैं पैड्स प्रेजेंट होते हैं जिसके पल्विलाई कह देते हैं। तो अगर हम देखें इसके बिल्कुल आगे की तरफ इधर की तरफ प्रेजेंट होते हैं, बिल्कुल इधर की तरफ, तो ये जो प्रेजेंट होते हैं पैड लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं और ये दो होते हैं पैड। और ये जो क्या करता है, जिसकी मदद से क्या करता है हाउस फ्लाई, फ्लाई क्या करता है, चिपक जाता है और क्या कहते हैं वॉक कर सकता है स्मूथ वॉल पे या सीलिंग पे, और ये वेंडर वॉल फोर्स में काम करता है। जो हमारा नेक्स्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म है, इस लिविंग ऑर्गेनिज्म को हम लोग Periplaneta बोलते हैं। Periplaneta को हम कॉमनली क्या कहते हैं, Cockroach बोल देते हैं। और अगर हम क्लासिफिकेशन देखें, क्लासिफिकेशन फाइलम हमारा Arthropoda यानी जॉइंटेड अपेंडेजेस जिसके होते हैं, सब फाइलम हमारा क्रस्टेशिया जिसका एक्सोस्केलेटन क्या होता है, थिक होता है। सुपर क्लास हेक्सोपोडा है जिसका सिक्स लेग्स प्रेजेंट होते हैं। क्लास हमारा इंसेक्टा है जिसका थ्री पेयर ऑफ लेग्स है। सब क्लास पेट्रोगेटा है यानी वो इंसेक्ट जिसके पास विंग्स प्रेजेंट होते हैं। ऑर्डर हमारा ब्लेटेरिया है, तो ब्लेटेरिया जो कि ज़्यादातर नॉक्टर्नल और ओमनीवोरस होते हैं ये। और जीनस Periplaneta और कॉमनली इसको Cockroach बोलते हैं हम लोग। अगर हैबिट हैबिट और हैबिटेट की अगर हम बात करें तो ये नॉक्टर्नल होता है, यानी ये फूड की सर्चिंग में क्या है, आ, नाइट टाइम पे ही निकलता है। और अगर ये पाया कहाँ जाता है देखें, जहाँ वार्म और डंप जो प्लेसेस होता है जैसे किचन, ठीक है, बेकरीज, होटल्स एटसेट्रा, ये इन जगहों पे पाया जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, इंडिया, एशिया, यूएसए में पाया जाता है, बट इसका ओरिजिनल जो होम है वो मैक्सिको है। बट मैक्सिको से ये क्या हो गया है, ये ह्यूमन के साथ ट्रेवल करता है, ह्यूमन के साथ कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये क्या करता है, चिपक जाता है, या उनके डायरेक्टली कहने का मतलब होता है कि या तो वो एग को वहाँ ले कर देता है उनके लगेज में, या तो खुद ही क्या होता है उनमें आ जाता है। तो इसीलिए क्या करता है, इसीलिए ये क्या है, travel with the world wide, यानी पूरे वर्ल्ड में ये ट्रेवल कर जाता है इसी तरीके से। तो हम कह सकते हैं कि ये जो Periplaneta है ये भी कॉस्मोपॉलिटन है, इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वर्ल्ड वाइड है। Periplaneta को अभी हम डिस्कस कर चुके हैं कि कॉमनली हम क्या कहते हैं, Cockroach बोलते हैं। अगर इसके बॉडी का जो साइज देखें 2.5 सेंटीमीटर ये लॉन्ग होता है। कलर इसका क्या होता है, रेडिश और ब्राउन कलर होता है। बॉडी एलोंगेटेड, बायलेटरल, और जो इसकी जो बायलेटरल सिमेट्री होती है, और इसकी बॉडी क्या है, डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेड होता है। बॉडी डिवाइडेड होता है तीन रीजन में, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन में। हेड इसका थोड़ा सा स्लाइटली क्या होता है, मूवेबल होता है। हेड में ही क्या होता है, एंटीना प्रेजेंट होते हैं और कंपाउंड आईज प्रेजेंट होते हैं, पेयर ऑफ कंपाउंड आईज। जो थोरेसिक्स में क्या होता है, three pair of walking legs present होते हैं, जो एंटीरियर फोर विंग्स होता है इसका, और pair of posterior wing hind wings present होता है इसके पास। एब्डोमेन में दस सेगमेंट्स होते हैं, जो टेंथ जो सेगमेंट होता है उस टेंथ सेगमेंट्स में एनल सराई पाया जाता है। तो अगर हम देखें तो एनल सराई लाइक यहाँ पे छोटा सा इस तरीके से कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसको एनल सिरसाई बोल देते हैं। इसके अलावा स्टाइल्स प्रेजेंट होते हैं, तो ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है तो इसको हम क्या कहते हैं, स्टाइल बोलते हैं, स्टाइल्स। इसके अलावा एक और स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होता है, तो ये जो स्ट्रक्चर है इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं ओवी ओ जी ओबी पोजिस पोजिस्टर बोल देते हैं, वॉल बोल देते हैं, जो कि क्या है, एग ले करने में हेल्प करता है या एग को डिपॉजिट करने में हेल्प करता है।
इस, इसमें हमें एक चीज़ और याद रखना है कि जो ब-, हमारा क्या कहते हैं कि फीमेल होता है तो फीमेल में हमारे, अ, फीमेल में क्या होता है कि ये जो एनल, अ, क्या होते हैं स्टाइल होते हैं ये प्रेजेंट नहीं होता है ये, बाकी उनके पास एनल, अ, सरसाई प्रेजेंट होते हैं, ओविपोजिस्टर प्रेजेंट होते हैं। आज हमने Arthropoda के डिफरेंट टाइप के लिविंग ऑर्गेनिज्म को डिस्कस किया, उनके classification को डिस्कस किया। I hope आप सभी को ये लेक्चर समझ में आया होगा। Thank you.